रहस्यों की चादर में लिपटा हुआ राजस्थान का एक गांव, जहां चौरासी गांवों के लोग एक रात अचानक बिना कुछ कहे गांव छोड़कर चले गए और एक ही रात में चौरासी गांव एक साथ वीरान हो गए। अब इस गांव को श्रापित गांव के नाम से जाना जाता है। आज इसी श्रापित गांव और उसके पीछे कहानी।
कुलधरा।
विश्व इतिहास में जब भी कोई जगह वीरान हुई तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण जरूर रहा है, चाहे प्राकृतिक आपदा हो या आजीविका के साधनों का खत्म होना। परंतु कुलधरा गांव के एकदम से वीरान होने के पीछे कोई और कारण था। अगर कारण बड़ा था तो उसके पीछे वजह भी बड़ी बताई गई। एक ही रात चौरासी गांव के ब्राह्मणों ने सभा की। Aadhi Raat को बिना कुछ कहे गांव को वीरान छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए पालीवाल ब्राह्मण चले गए और अपने पीछे छोड़ गए अपने सुख सुविधा से भरपूर वीरान घर। आज इन्हीं गांवों को श्रापित गांव के नाम से जाना जाता है। अपने आप में रहस्य बने जैसलमेर में स्थित कुलधरा गांव की बहुत सी कहानी है। लोक मान्यता और पीढ़ी दर पीढ़ी कही जाने वाली बातें रहस्य जानने का एक लोकल तरीका है। लोक मान्यताओं के मुताबिक कुलधरा गांव का एक दीवान सलेम सिंह था। सलेम सिंह कुलधरा गांव के रहने वाले मुखिया की अत्यंत सुंदरी लड़की को पसंद करने लगा। सलेम सिंह किसी भी हालत में उस लड़की को पाने के लिए पागलपन की हद तक चला गया। वो लड़की से जबरन विवाह करना चाहता था, लेकिन ब्राह्मणों ने उसकी इच्छा के विरुद्ध कदम उठाने शुरू कर दिए। सलेम सिंह को ये बात नागवार गुजरी। उसने ब्राह्मणों पर दबाव बनाना शुरू कर दिया। जब लोग दीवान की बात से सहमत नहीं होते दिखे तो दीवान सलेम सिंह ने अपने साथियों के साथ धमकी दी, अगर कुछ दिनों में मेरा विवाह इस लड़की से नहीं हुआ तो इस गांव में जितनी भी खेती की उपज होती है उस पर अधिक टैक्स लगा दिया जाएगा और जिसे चुका पाने में असमर्थ गांव को तहस नहस कर दिया जाएगा। पागलपनी की हद तक पहुंचने वाले सलेम सिंह की वजह से कुलधरा गांव के लोगों का समय मुश्किल से गुजरने लगा और वो मुश्किल की घड़ी में चौतरफा विपत्तियों की मार झेलने लगी। उनके पास दो ही रास्ता था कि अपनी मान सम्मान बेटी को जालिम सालिम सिंह के हाथों में सौंप दें या फिर अपनी इज्जत बचाने के लिए हमेशा के लिए गांव छोड़ दें। इस कठिन परिस्थिति में गांव वालों ने निर्णय लिया कि वो एक साथ चौरासी गांव के लोग बैठक कर निर्णय पर एकमत हो गए कि अपनी बेटी की रक्षा और आत्मसम्मान के लिए वो गांव छोड़ देंगे। और एक रात निर्णय के बाद चौरासी गांव के लोग अचानक बिना कुछ कहे गायब हो गए। ये बात सलीम सिंह को भी नहीं पता हुई। जब पता चला तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई, लेकिन तब तक चौरासी गांव खाली हो चुके थे। लोगों के मुताबिक गांव को छोड़ते समय जाते जाते पालीवाल ब्राह्मणों ने श्राप दिया कि जिस प्रकार वो शांति से इस गांव में नहीं रह सके और ये वीरान हो गया, अब ये गांव कभी नहीं बसेगा। जो यहाँ बसने की कोशिश करेगा उसका समूल नष्ट हो जाएगा। लोगों के अंदर बहुत सी भूतिया रहस्य से जुड़ी हुई कहानियाँ भी कुलधरा गांव से रहस्य के साथ देर सबेर बाहर आती रही हैं। ऐसा नहीं है विज्ञान और पैरानॉर्मल विभाग की नज़र नहीं गई, लेकिन अनसुलझे रहस्यों और कुछ लोगों द्वारा बसने की कोशिश में अनिष्ट की वजह से कोई ना कोई बाधा आ गई। फिलहाल इस गांव के बारे में जो रहस्य की चादर है वो आज भी बखूबी बिछी हुई है। क्यों पालीवाल ब्राह्मणों ने गांव छोड़ दिया, इसके पीछे भी एक और कहानी है जो वैज्ञानिक नज़र आती है कि राजस्थान के इस आसपास के क्षेत्र में अचानक से सूखा पड़ा। उस सूखे की वजह से अपने जीवन को सुधारने और गुजर बसर के लिए लोग इसे छोड़कर चले गए। करीब 1100 साल तक कुलधरा में रहने वाले लोग अचानक एक ही रात में क्या सूखे की वजह से छोड़कर चले गए, ये बात गले के नीचे नहीं उतरती है। दूसरी थ्योरी जालिम सिंह की है कि 200 साल पहले 1825 में जब अंग्रेजों का भारत में शासन था, उसी समय जालिम सिंह सलीम सिंह के जालिमपन की वजह से ब्राह्मण गांव को छोड़ गए, गांव वीरान हो गया। लेकिन तथ्य आज भी हैं। दो मई 2013 में इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी के 30 एक्सपर्ट रिपोर्टरों के साथ गहन जांच पड़ताल में गए। रात बीतने के बाद उन्हें कुछ असामान्य दिखा। असामान्य बातें जैसे असामान्य स्पष्ट और डर भयभीत करने वाली चीज़ें, लेकिन किसी का अनिष्ट नहीं हुआ। वहीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की तरंगे छोड़ते ही अलग-अलग तरीके के जवाब कुलधरा गांव में तरह-तरह की रहस्यों की बातें और पुष्ट होती गई। बहुत सी जानकारियां हैं, बहुत से रहस्य हैं। बहरहाल ये रहस्यों से भरा कुलधरा गांव, जहां की तस्वीरें देखकर आप वीरान गांव की स्थिति का अनुमान लगा सकते हैं। राजस्थान की जैसलमेर शहर से करीब 20 किलोमीटर दूर स्थित है। कुलधरा गांव के मात्र 2 किलोमीटर की दूरी पर जैसलमेर का रेलवे स्टेशन है। आप जैसलमेर रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर आसानी से कुलधरा गांव पहुंच सकते हैं। इसके अलावा आप राजस्थान परिवहन निगम की बस से भी यहां जा सकते हैं। शाम छः बजे के बाद किसी अनहोनी की आशंका के चलते यहाँ का गेट बंद कर दिया जाता है। कुलधरा गांव घूमने का समय सुबह आठ बजे से शाम छः बजे तक ही है। शाम छः बजे के बाद इस गांव के मुख्य द्वार जिसे बनवाया गया था को बंद कर दिया जाता है। कुलधरा गांव का प्रवेश शुल्क दस रुपये प्रति व्यक्ति। यदि आप वाहन के साथ जाते हैं तो आपको चालीस रुपये एक्स्ट्रा यानी पचास रुपये चुकाने होंगे। कुलधरा गांव के रहस्यों की इस कड़ी के बाद आगे अन्य रहस्यों से भी पर्दा उठाया जाएगा। ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखते रहें NDI VLOGS, जहां इतिहास की पन्नों की चीज़ें आपके सामने सिंपल बिना एडिट आवाज़ में आएंगी, जो तथ्यों के साथ होंगी। जय हिंद, जय।